Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो भी आपके डाउट्स होते हैं, जैसे कि आप लोग मेरे पास बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हो और आप लोग क्या-क्या गलती करते हो उसके बाद कमेंट्स करते हो आके कि हमसे ये गलती हो गई, मतलब गलती नहीं हुई, हमारा ब्लाउज़ इतना कम हो गया, हमने लिया था जैसे आपने पूरा मेज़रमेंट बताया सेम उसी तरह से, लेकिन कोई कहता है कभी हमारा गला उतर रहा है, कोई कहता है हमारा ब्लाउज़ छोटा हो गया। जो ज़्यादा कॉमन कमेंट्स होते हैं, जैसे कि ज़्यादा एक ही चीज़ को लेके बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किया, ठीक है, जो मुझे लगता है कि आप लोग सभी लोग गलती करते हो जो भी मेरे पास कमेंट्स करते हो, और क्या गलती कर सकते हो इसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पेपर ले लिया है, इसमें मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बताऊंगी कि आप क्या गलती करते हो और आपको क्या सुधार करना है, क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो प्लीज़। एक लाख सब्सक्राइबर पूरे करवा दो, बहुत जल्द होने वाले हैं, कुछ ही सब्सक्राइबर बचे हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ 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 चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने काम की तरफ। तो देखो यहाँ पर मैंने पेपर लिया हुआ है। सबसे पहले हम अपने ब्लाउज़ की लंबाई निकालते हैं। जैसे कि आपको मैं बिल्कुल बेसिक से blouse cutting बताती हूँ, और जो बातें होती हैं तो सिंपल ब्लाउज़ को लेके ही होती हैं, क्योंकि अगर हमें सिंपल ब्लाउज़ अच्छे तरीके से बनाना आ गया तो बाकी के ब्लाउज़ तो हम बना ही लेते हैं। लेकिन यहाँ पर जो मेरे पास जितनी ऑडियंस है, ज़्यादा करके मेरी जो है वो बिल्कुल बिगनर्स है, यानी कि बिल्कुल शुरुआती दौर की है। उनको सिंपल ब्लाउज़ भी बनाना नहीं आता है। उन्होंने मेरी ही वीडियो से देख के, काफ़ी सारे लोगों ने घर पे ही बैठ के वीडियोस देख के बनाना सीखा है। मुझे कमेंट्स भी करते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोगों ने मेरी वीडियो से कहीं जाए बिना घर पे बनाना सीख गए हो। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इतने ध्यान से वीडियो देखते हो कि आप कुछ सीख पा रहे हो। तो जिसको भी सीखना है तो प्लीज़ ध्यान से वीडियो देखो और घर पे बैठ के ही आराम से सिलाई सीख सकते हो, कहीं जाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दो। तब क्या होगा, आपको जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप हमारी वीडियो देख सकोगे। तो देखो यहाँ पर जब हम सिंपल ब्लाउज़ की ही बात करेंगे, जो आप कॉमन कमेंट्स करते हो सिंपल ब्लाउज़ को लेके, तो सबसे पहले हम अपने ब्लाउज़ की लेंथ निकालते हैं। तो आप लोगों का लेंथ में क्या कमेंट्स होता है, कभी कोई कहता है हमारा जो लेंथ है हमको तेरह इंच तैयार रखनी थी, उसमें हमारा छोटा हो गया है ब्लाउज़, या फिर कोई कहता है कि हमारा फ्रंट पार्ट छोटा हो गया है, बैक पार्ट तो ठीक है लेकिन फ्रंट पार्ट हमारा छोटा हो गया है। तो चलो यहाँ पर हम लंबाई की सबसे पहले बात करते हैं। तो देखो यहाँ पर हम लंबाई कैसे लेते हैं, सिर्फ यहाँ पर हम मतलब यहाँ पर मैंने हमको चार पार्ट में कपड़ा रखना होता है, लेकिन मैं यहाँ पर एक ही पेपर ली हूँ, यहीं पर आपको समझाऊंगी। जैसे हम बैक पार्ट की कटिंग कर रहे हैं तो बैक पार्ट सिंपल सा ब्लाउज, फोर टक्स ब्लाउज, ठीक है। तो हम यहाँ पर बैक पार्ट में चाहे सिंपल ब्लाउज बना रहे हों, चाहे फिर हम यहाँ पर बेल्ट वाला ब्लाउज बना रहे हों, तब आपको यहाँ पर पूरा जितना तैयार रखना है ब्लाउज उसमें डेढ़ इंच ही प्लस करके लेना है, बस उससे ज़्यादा नहीं लेना है कोई भी ब्लाउज बना रहे हो। तो डेढ़ इंच हम बैक साइड में तब लेते हैं जब हमें नीचे से डायरेक्ट फोल्ड करना होता है। लेकिन अगर जैसे हम अस्तर वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं, नीचे से डायरेक्ट फोल्ड कर देंगे, वैसे कैसे, जैसे कि हम नीचे से सिर्फ हाफ इंच मार्जिन लेंगे और डायरेक्ट सिलाई लगा के फोल्ड कर देंगे, बिना तुरपाई वाला बना रहे हैं, तब हम सिर्फ एक इंच लेंगे। लेकिन यहाँ पर जैसे हम नीचे से तुरपाई वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं और उसी कपड़े को हमको फोल्ड भी करना है, तब हम यहाँ पर डेढ़ इंच लेंगे। तो I hope आप बैक साइड की लेंथ निकालना समझ गए कि कितना लेना है, ठीक है। मान लो हमें यहाँ पर चौदह इंच ब्लाउज़ तैयार रखना है, प्लस हमें यहाँ पर तुरपाई वाला नीचे से बनाना है और हम उसी कपड़े को फोल्ड भी करेंगे, तो हम डेढ़ इंच प्लस करके लेंगे तो साढ़े पंद्रह इंच लेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर साढ़े पंद्रह इंच पर एक निशान डाल देते हैं। ये हम बैक साइड के लिए बात की है अभी, ठीक है। अब हम फ्रंट साइड की बात करते हैं। तो हम फ्रंट साइड के लिए कितना फैब्रिक लेंगे, जैसे हमने यहाँ पर साढ़े पंद्रह इंच लिया। अब हमें फ्रंट साइड के लिए देखना होगा कि हम अपना फ्रंट साइड जो बना रहे हैं ब्लाउज़ वो केवल फोर टक्स पे है या फिर वहाँ पर हम बेल्ट भी अटैच कर रहे हैं, यानी कि फोर टक्स के साथ में विद बेल्ट भी है। तब यहाँ पर आपको पहले सबसे ये देख लेना है। अब मान लो यहाँ पर आप केवल फोर टक्स का ब्लाउज़ बना रहे हो बिना बेल्ट वाला, तब यहाँ पर आपको नीचे एक इंच प्लस कर लेना है, यानी कि आपको यहाँ पर हमने डेढ़ इंच प्लस किया तो अब हम यहाँ पर डेढ़ इंच में एक इंच और प्लस करेंगे। यहाँ पर अब हम फ्रंट पार्ट में पूरा हम ढाई इंच प्लस करके लेंगे। कब, जब हम यहाँ पर बिना बेल्ट वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं केवल फोर टक्स के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम यहाँ पर जैसे कि बेल्ट के साथ में फोर टक्स भी बना रहे हैं और विद बेल्ट के साथ में, तब यहाँ पर आपको पूरा तीन इंच प्लस करके लेना है। जैसे चौदह इंच ब्लाउज़ तैयार रखना है तो हम यहाँ पर तीन इंच प्लस करके लेंगे, तो अब हम यहाँ पर कितना लेंगे, सत्रह इंच लेंगे। बेल्ट वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं तब, अगर बिना बेल्ट वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं तो फिर साढ़े सोलह इंच लेंगे, ठीक है। तो I hope आपको ये लंबाई निकालना समझ आ गया कि कैसे लंबाई निकालना है। अब यहाँ पर हम जो भी लंबाई ले रहे हैं ऐसे लाइन खींच देते हैं एक, तो मैं यहाँ तक एक लाइन खींच लेती हूँ जिससे कि आपको पूरा पैटर्न समझ आएगा।
अब यहाँ पर हम इधर साइड से गले के लिए निशान डालते हैं। तो जो हमारा गला होता है, बहुत से लोग कहते हैं कि हमारा गला उतरने लगता है, या फिर कोई कहता है कि हमारा जो गला है वो मतलब बहुत छोटा हो गया है, क्या हमने उसकी विड्थ कम रखी है, या फिर कोई कहता है कि हम डोरी भी लगा रहे हैं उसके बाद भी हमारा गला उतर रहा है, तब हम क्या करें। देखो यहाँ पर आपको ध्यान देखना देना है कि आप कितना किस साइज का ब्लाउज़ बना रहे हो। जैसे कि अट्ठाईस तीस साइज़ से नीचे का ब्लाउज़ बना रहे हो तो आपको यहाँ पर सिर्फ दो इंच ही इसको लेना है। ऐसा नहीं आपको ढाई इंच नहीं ले लेना है। ढाई इंच अगर आप ले लोगे तो फिर आपका गला उतरेगा, क्योंकि जब पतली लेडीज़ होती है तो फिर वहाँ पर हमारा गला भी थोड़ा ही चाहिए होता है। अगर ज़्यादा फैलाव दे दोगे तो वहाँ पर तो गला उतरेगा ही, बहुत आसानी से उतर जाएगा। तो इसलिए आपको यहाँ पर सिर्फ दो इंच लेना है। और अगर यहाँ पर मतलब बिल्कुल नॉर्मल साइज का बना रहे हो तो आपको यहाँ पर ढाई इंच लेना है। तो आप किस केस में ब्लाउज़ कट कर रहे हो, किस क्लाइंट का कट कर रहे हो, किस मेज़रमेंट के हिसाब से, उसी हिसाब से ये निशान लगाना है, तो आपका गला कभी नहीं उतरेगा। और एक चीज़ हो सकता है कि गला क्यों उतरता है, शोल्डर पे भी हमें कटिंग करनी होती है प्रॉपर, तभी यहाँ पर चलो अभी हम शोल्डर का निशान लगा के फिर आपको समझाते हैं। लेकिन अभी एक बात ये हो गई, एक कारण ये भी हो सकता है और दूसरा कारण यहाँ पर भी हो सकता है, जो कि आगे मैं बताऊँगी। अब यहाँ पर हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे तो शोल्डर आपको अपने अकॉर्डिंग ले लेना है, थोड़ा कम या ज़्यादा जो भी पहनते हो। तो मैंने पाँच इंच पर निशान डाल दिया। अब आर्म होल लेंगे तो आर्म होल आपको साइज के अकॉर्डिंग लेना है, जैसे कि मैंने आपको चार्ट के माध्यम से बताया हुआ है, एक चार्ट दिया है, लिखवाया है पूरी कॉपी में, तो वो वाला चार्ट के हिसाब से आपको यहाँ पर निशान डाल देना है। ये हमने यहाँ पर साढ़े छः इंच पर निशान डाल दिया। अब इसके बाद इधर साइड आपको फिटिंग डालनी होती है, तो जो भी हम फिटिंग डालते हैं वो फिटिंग डाल देना है। ये हमने फिटिंग डाल दिया। इसके बाद यहाँ पर हम डालते हैं अपने गोलाई का। अब बहुत से लोग कमेंट्स करते हैं कि हमारे आर्म होल पे झोल आता है, सल आ जाते हैं हमारे आर्म होल में, तो ये क्यों होता है। तो देखो यहाँ पर हम डेढ़ इंच पर एक निशान डालते हैं जो कि हमारा बैक पार्ट में कट होता है, हाफ इंच अंदर की साइड ये हमारा फ्रंट पार्ट में कट होता है, और ऐसे ही गोलाई कर लेते हैं ना। और ऐसे गोलाई करने के बाद बहुत से लोगों का ब्लाउज़ बिल्कुल परफेक्ट बनता है, लेकिन बहुत से लोगों के ब्लाउज़ में क्या होता है, झोल आता है। तो ये तो हमारे बॉडी के अकॉर्डिंग है ना कि किसके बॉडी पे ये सेट जा रहा है, किसके बॉडी पे नहीं जा रहा है। अब एक बार अगर आपने ऐसे बना के ट्राई किया, नहीं सही आया, तो आपको यहाँ पर करना क्या है, अब यहाँ पर आपको हाफ इंच अंदर की साइड सिर्फ फ्रंट पार्ट में करेंगे, ये बैक पार्ट में नहीं, बैक पार्ट में आपको इतना ही ले, लेना है, सिर्फ फ्रंट पार्ट में हाफ इंच आगे बढ़ाना है। बढ़ाने के बाद यहाँ से ऐसे हम तिरछे में लाइन खींचेंगे, इस तरह से ये हमने तिरछे में लाइन खींचा। और अब हम यहाँ पर ऐसे एक इंच की लाइन खींचेंगे, सिर्फ एक इंच की, और अब ये गोलाई करेंगे।
इस तरह से ये हमारा फ्रंट फ्रंट पार्ट में यहाँ से कट होगा, ना कि यहाँ से। अब आप यहाँ से कट कर दोगे ना तो आपके जो blouse में आर्म होल में झोल आता है वो आने की समस्या बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। अब चलो ये हमने यहाँ पर बात कर ली। इसके बाद दो इंच आगे मार्जिन बढ़ा देना है और यहाँ पर निशान लगाना है। सेम ऐसे ही करना है, नीचे कमर का नाप डालना है और दो इंच मार्जिन ले लेना है। इस तरह से ये हमने निशान डाला और इन निशानों को ऐसे मिला देना है। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर फिटिंग डाल दी है और अपना आर्म होल इतना कंप्लीट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर फिटिंग में तो कोई दिक्कत नहीं होती है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं अपने गले के लिए निशान। पहले हम लंबाई खींच लेते हैं ऐसे, और जो भी आपको लंबाई लेनी होती है उसमें हाफ इंच प्लस करके लेना होता है और जो भी पैटर्न बनाना है आप अपने गले पर बना लीजिएगा, ठीक है। अब चलो यहाँ पर हम शोल्डर की बात करते हैं। तो एक तो कारण हमारा यहाँ पर गला उतरने की ये हो सकती है, अगर फिर भी ठीक नहीं हो रहा है कि जैसे आप दो इंच पर ही कट किए हो फिर भी आपका गला उतर रहा है, तब आपको हल्का सा तिरछे में ऐसे गोलाई करते हुए कटिंग करनी है। इससे क्या होगा, आपका गला जो है ना इधर साइड को थोड़ा सा कपड़ा जैसे ज़्यादा दबाव ले लेगा तो फिर आपका गला बिल्कुल नहीं उतरेगा, ठीक है। तो इस तरह से कटिंग करोगे तो आपका गला जो है बिल्कुल उतरने की दिक्कत नहीं होगी। आप डोरी नहीं लगाओगे तो भी नहीं उतरेगा, ठीक है। अब चलो यहाँ पर हम अपने बस्ट पॉइंट का नाप डालते हैं। तो बस्ट पॉइंट का नाप यहाँ पर जो भी आपका बस्ट पॉइंट हो नाप डाल दीजिएगा। और यहाँ पर अब हम देखो जैसे हमने यहाँ पर लिया हुआ है बेल्ट वाले blouse के लिए, तो ऊपर से इंची टेप रखेंगे, बेल्ट के लिए निशान डालेंगे। तो जो भी आपका बेल्ट का मतलब जो लंबाई के हिसाब से यहाँ पर बेल्ट का निशान डालना है। और नीचे देखना है कितना फैब्रिक बच रहा है, तो साढ़े चार इंच बच रहा है। इधर साइड हम एक इंच कम करके लेंगे, साढ़े तीन इंच लेंगे। और फिर अब हम क्या करेंगे, उसी निशान से यहाँ तक की निशान को इस तरह से मिला लेंगे। इस तरह से ये हमने मिलाया। अब हल्का सा यहाँ पर हम गोलाई कर लेंगे अपने बेल्ट पर इस तरह से। अब जो हमने यहाँ पर पॉइंट डाला है ना, उसी पॉइंट से हम नीचे की साइड को ऐसे ले जाएंगे अपना इंची टेप, डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए इस पॉइंट से डेढ़ इंच छोड़ते हुए निशान डालना है। एक नीचे की साइड और एक इधर साइड डेढ़ इंच डालेंगे और एक पॉइंट हम इधर डालेंगे जो कि हमारा फिटिंग साइड होगा, तो डेढ़ इंच इधर भी छोड़ के डालना है और डेढ़ इंच इधर भी एक पॉइंट डालना है, मतलब डेढ़ इंच छोड़ते हुए पॉइंट डालना है जहाँ तक लाइन जा रही है। तो डेढ़ डेढ़ इंच इस वाले निशान से हमें छोड़ते हुए टक्स डालना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर आपको तीन से चार चीज़ें बताई कि आप क्या गलती करते हो जिसकी वजह से आपका गला उतरता है और क्या गलती हो सकती है जिसकी वजह से आपका झोल आता है। तो अगर आपके भी blouse में आपका भी कोई कन्फ्यूज़न है या फिर आपके blouse में कोई दिक्कत आ रही है, तो इस तरह से अगर आपके आपके blouse में झोल आता है तो ऐसे आपको cutting करनी है, फ्रंट साइड में अंदर की साइड और हाफ इंच डाउन करना है और ऐसे तिरछे में लाइन खींचना है और यहीं से हम ऐसे गोलाई ले जाएंगे, ठीक है। तो आपका बिल्कुल भी आर्म होल पे जो झोल आता है उसकी समस्या ख़त्म हो जाएगी और यहाँ पर जो आपका गला उतरता है उसकी भी समस्या ख़त्म हो जाएगी और जो लंबाई में आपकी जो दिक्कत होती है ये भी आपकी दिक्कत बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ख़त्म हो जाएगी अगर आप इस तरह से बिल्कुल ध्यान देते हुए cutting करोगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर फिर भी आपके पास कोई डाउट है, अगर आप कुछ पूछना चाहते हो मुझसे तो कमेंट्स करके ज़रूर जाना। मैं आपको किसी अगले वीडियो में जब मुझे टाइम मिलेगा तब मैं आपको ज़रूर से ज़रूर बताऊंगी कि आप जो भी आपका डाउट है कैसे सही हो सकता है, क्या गलती करते होगे, तो कमेंट्स कर देना। आपको जो भी समझ नहीं आना है आया है, जो भी आपको पूछना है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। और ये वीडियो पसंद आया है तो फटाफट से लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।